एक बार फिर से पाकिस्तान का चेहरा बेनकाब हुआ, एक बार फिर से पाकिस्तान की हकीकत सामने आ गई। और यह हकीकत ऐसी है जिस वजह से एक बार फिर पाकिस्तान के हुक्मरान अपना चेहरा छिपाते फिर रहे हैं। इमरान खान के तख्ता पलट का मेगा शो चल रहा है, मगर इस मेगा शो में कसाब की भी एंट्री हो गई है। कसाब, आतंकी कसाब। नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat@9, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। ये जो शब्द आपने सुने हैं वो इसलिए क्योंकि एक बार फिर पाकिस्तान की नापाक हरकत दुनिया के सामने उजागर हो गई है और उसका चेहरा बेनकाब हो गया। पाकिस्तान चाहे कितना भी राग अलापे कि वो अमन चैन का चहीता है, उसके देश में शांति के कबूतर उठते हैं और उसके हुक्मरान दुनिया में शांति के दूत हैं। हकीकत तो यही है कि पाकिस्तान आतंक की फैक्ट्री है। Bharat@9 आज आतंक के मुल्क पाकिस्तान का चेहरा बेनकाब करेगा और इसकी शुरुआत होती है गृह मंत्री शेख रशीद के इस बयान से। सुनिए।
अजमल कसाब का पता इंडिया को इन्होंने दिया, इन्होंने इंडिया को पता बताया कि अजमल कसाब जो है उन्होंने जो फरीदकोट का एड्रेस है वो नवाज शरीफ ने दिया। अगर ये बात गलत साबित हो तो जो चोर की सजा मेरी सजा है। प्राइम मिनिस्टर साहब डटे रहना, मैं तो आपको बहुत अर्ज करता रहता हूं, मैं अपनी गुजारिशात आपकी मेहरबानी है। वाकई में एक सारा आसिफ जरदारी भी रात को कह रहा था कि मैं एक वाकई में इमरान खान साहब एक सीट का लीडर हूं। सारी जिंदगी मैंने ये 2 और 1 सीट की सियासत की है, लेकिन मुझे फख्र है कि मैंने इमरान खान के साथ सियासत की है और कौम के एक जो अल्लाह ने इस वक्त आपको मकबूलियत दी है, ये इलेक्शन के वक्त भी आपके हालात ऐसे नहीं, ये सब चल के आएंगे वापस आपके पास, पर इनको ठुड्डा मारना आप माफ कर देते हैं, माफ करने की कोई गुंजाइश नहीं है। ये सारे लोग थोड़े अरसे की बात है, थोड़े अरसे की बात है। मैं तो पहले आपसे कहता था असम्बलियां तय कर लें, इलेक्शन में जाएं। मैं आपसे अर्ज करता था कि यहां लगाएं गवर्नर राज, मैं आपसे अर्ज करता था लेकिन आपको पीटीआई से मेरा कोई तल्लक नहीं इमरान खान साहब, मेरा तल्लक आपकी जात से है, जीते और मरते तक मैं आपके साथ पहरा दूंगा। सियासत मैं करता हूं, नहीं करता, लेकिन इमरान खान के साथ मैं चट्टान की तरह दीवार के साथ खड़ा हूं।
शेख रशीद नवाज आतंकी कसाब को लेकर पूर्व प्रधानमंत्री शरीफ पर बड़ा आरोप लगा रहे हैं। इमरान की शान में कसीदे पढ़ते पढ़ते शेख रशीद 26/11 का गुनहगार कसाब का ऐसा किस्सा सुना बैठे कि पाकिस्तान का सर शर्म से झुक गया है।
अजमल कसाब का पता इंडिया को इन्होंने दिया, इन्होंने इंडिया को पता बताया कि अजमल कसाब जो है, उन्होंने जो फरीदकोट का एड्रेस है वो नवाज शरीफ ने दिया। अगर ये बात गलत साबित हो तो जो चोर की सजा वो मेरी सजा है। प्राइम मिनिस्टर साहब डटे रहना, मैं तो आपको बहुत अर्ज करता रहता हूं, मैं अपनी गुजारिशात आपकी मेहरबानी है। वाकई में एक सारा आसिफ जरदारी भी रात को कह रहा था कि मैं एक वाकई में इमरान खान साहब एक सीट का लीडर हूँ। सारी जिंदगी मैंने ये 2 और 1 सीट की सियासत की है, लेकिन मुझे फख्र है कि मैंने इमरान खान के साथ सियासत की है और कौम के एक जो अल्लाह ने इस वक्त आपको मकबूलियत दी है, ये इलेक्शन के वक्त भी आपके हालात ऐसे नहीं है। ये सब चल के आएंगे वापस आपके पास, पर इनको ठुड्डा मारना आप माफ कर देते हैं, माफ करने की कोई गुंजाइश नहीं। ये सारे लोग थोड़े अरसे की बात है, थोड़े अरसे की बात है। मैं तो पहले आपसे कहता था असम्बलियां कैं कर दें, इलेक्शन में जाएं। मैं आपसे अर्ज करता था कि यहां लगाएं गवर्नर राज, मैं आपसे अर्ज करता था, लेकिन आपको पीटीआई से मेरा कोई तल्लक नहीं इमरान खान साहब, मेरा तल्लक आपकी जात से है, जीते और मरते तक मैं आपके साथ पहरा दूंगा। सियासत मैं करता हूं, नहीं करता, लेकिन इमरान खान के साथ मैं चट्टान की तरह दीवार के साथ खड़ा हूं।
तो कसाब के फरीदकोट वाले पते की जानकारी क्या नवाज शरीफ ने हिंदुस्तान को दी थी, जिसका जिक्र शेख चिल्ली, अरे माफ कीजिएगा, शेख रशीद दे रहे हैं जी। 26/11 हमले का दोषी अजमल कसाब, वो कसाब जिसके गुनाहों का हिसाब भारत में उसे फांसी के तख्ते पे लटका कर मिला है। मगर जो पाकिस्तान कल तक या फिर ये कहें कि बरसों तक ये कहते कहते नहीं थकता था कि कसाब से उसका कोई ताल्लुक नहीं है, वही पाकिस्तान के नेता खुलकर कसाब की कथा सुना रहे हैं। वैसे तो पाकिस्तान में राजनीतिक संकट लगातार गहराता जा रहा है। इमरान खान सियासत के पिच पर मुश्किल में है, वो कभी भी आउट हो सकते हैं। अटकलें हैं कि खान प्रोटेस्ट से पहले ही इस्तीफा भी दे सकते हैं या देश में इमरजेंसी लगा सकते हैं। मगर यहाँ मसला जुदा है, क्योंकि इमरान सरकार के वफादार जनाब पाकिस्तान के गृह मंत्री शेख चिल्ली, माफ कीजिएगा शेख रशीद का यह बयान संकेत दे रहा है कि 2008 मुंबई में हुए आतंकी हमलों का मास्टरमाइंड कोई और नहीं बल्कि पाकिस्तान ही था। और इसी पर हमारे साथ पीपी त्यागी डिफेंस एक्सपर्ट जुड़ गए हैं। सामने आया है शेख रशीद का, इसको हम किस तरह से समझें और इसका क्या असर हो सकता है?
पाकिस्तान के किस बयान का असर आतंक से जुड़ा हुआ नहीं है? कसाब का तो असर आया ही है। क्या ये सच नहीं है कि परवेज मुशर्रफ से शुरू करता हूं मैं, कि परवेज मुशर्रफ ने अपनी सरकार को बचाने के लिए एक नेशनल रिकंसिलिएशन ऑर्डिनेंस जारी किया। वो क्या था ऑर्डिनेंस? उसके अंदर 8,400 लोगों को एमनेस्टी दे दी गई, यानी कि वो मर्डरर्स थे, वो आतंकी थे, उन्होंने लूटमार की थी, उन्होंने आतंक का साथ दिया था, रेप किए थे, हर तरह के उनके ऊपर अपराध थे, मगर उनको माफ कर दिया गया। 2-2.5 साल बाद हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने उस एमनेस्टी को खारिज कर दिया, लेकिन ऐसा किया गया। ये परवेज मुशर्रफ के टाइम का है। अब इमरान के टाइम का वो लाख ये कहते फिरे, जैसे आपने कहा कि हम तो शांति के दूत हैं, हम तो शांति के कबूतर उड़ाते हैं, हमारा तो आतंक से कोई संबंध नहीं है। पर क्या ये सच नहीं है कि इन्हीं इमरान खान ने जब ये अमेरिका में गए तो वहाँ पब्लिकली सबके सामने ये कहा कि मेरे देश में करीब 40,000 आतंकी हैं। अब अगर 40,000 आतंकी उसके देश में हैं और वो उस आतंक को कंट्रोल करने में सक्षम नहीं है, तो फिर क्या समझा जाए? फिर ये समझने के अलावा कि इस आतंक के जन्मदाता खुद पाकिस्तान है, पाकिस्तान के हुक्मरान हैं, और वो आतंक डायरेक्टेड यूं तो पूरी दुनिया के लिए है, लेकिन फोकस इंडिया के ऊपर है। पाकिस्तान की पूरी सियासत 1947 से, जब से पाकिस्तान बना आज तक केवल हिंदुस्तान से दुश्मनी के ऊपर आधारित है। जब भी उनको कोई नाकामी होती है, पॉलिटिकल सेटबैक होता है, आतंकी घटना होती है, तो उनके सामने आता है ये सब हिंदुस्तान की वजह से है। प्रॉब्लम सिंध में हो जिम्मेदार हिंदुस्तान, प्रॉब्लम बलूचिस्तान में हो जिम्मेदार हिंदुस्तान। तो यही स्थिति कसाब के बारे में भी है। पहले तो शुरू में वो कह रहे थे कि कसाब को तो हम जानते ही नहीं, हमारा तो ये है ही नहीं। और फिर बाद में जब उसके बाप से बातचीत हुई और पता लगा कि हाँ साहब कसाब पाकिस्तान का ही रहने वाला है, उसके बावजूद वो झूठ बोलते रहे।
अब तो सरेआम कबूलनामा कर लिया है और पूरी दुनिया देख रही है।
अब कबूलनामा करके क्या करें, जिसका कबूलनामा किया वो तो अब जन्नत में 72 करोड़ के साथ बैठा होगा। अब इस कबूलनामे का कोई मीनिंग नहीं है। लेकिन Pakistan is a rogue country, और हमारी प्रॉब्लम ये है, हम दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत है या सबसे बड़ा लोकतंत्र है, डेमोक्रेसी है। हम ये चाहते हैं कि हमारा जो पड़ोसी है वो भी लोकतंत्र में विश्वास करने वाला हो। लेकिन पाकिस्तान में जो जमहूरियत है वो दिखावे की जमहूरियत है। अब जो वर्तमान की स्थिति है पाकिस्तान की, आप सोच के देखिए, उस स्थिति में जो वहाँ की फौज है, यानी कि बाजवा साहब जो वहाँ के सेनापति हैं, यही बाजवा साहब ने और इनके आईएसआई चीफ ने रात रात भर, दिन दिन भर ओवर टाइम काम करके इन्होंने और अपोजिशन पार्टी से डिफेक्शन कराया और पीटीआई यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान की पार्टी में उन्हें जुड़वाया और इमरान को एक सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर बनाया। अब बनाने के बाद इमरान और ये बाजवा की जोड़ी जो अमेरिका से हटती गई, चाइना से जुड़ती गई, हालांकि सीपीईसी पहले सैंक्शन हो चुका था, लेकिन
एक और सवाल त्यागी साहब सामने आ रहा है, सेना का जिक्र आपने किया है, तो अब आगे क्या सेना इस मसले पर अपना हाथ डालेगी या ऐसा नहीं होगा? क्योंकि ये भी हो सकता है कि सेना समझे कि ये सौदा सही नहीं है, ये सौदा खराब है। इसके अलावा चाइना का जिक्र भी यहाँ पर लगातार देखने के लिए मिल रहा है। बताया जा रहा है कि विदेशी ताकतें भी जो हैं वो इमरान खान का सपोर्ट कर रही हैं, चाइना का प्लान है पूरा, यूएस अगर कुछ करता है तो हम खड़े हैं इमरान के साथ, ऐसा भी कुछ बातें चल रही हैं।
नहीं, सही बात है, ये बिल्कुल सही बात है। चाइना ने तो खुल्लम खुल्ला ये कह दिया, उसका स्टेटमेंट आया कि हम इमरान के साथ हैं, ये चाइना का स्टेटमेंट आया।
हम्म
अब श्रीमान इमरान जी एक चिट्ठी दिखाते फिर रहे हैं सबके सामने कि वो चिट्ठी है वो अमेरिका के एक एम्बेसडर के द्वारा लिखी गई है और उस चिट्ठी में ये कहा गया है कि अगर पाकिस्तान के वर्तमान नेतृत्व को नहीं बदला गया तो ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी मुसीबत होगी।
हम्म हम्म
इस सेंटेंस को इमरान जी ने पकड़ लिया और इमरान जी ने ये कहा कि चूंकि मैं रशिया चला गया, रशिया और यूक्रेन के युद्ध के दौरान, इसलिए अमेरिका मेरे से खफा हो गया और अमेरिका ने मेरे लिए ये चिट्ठी लिखी। अब वो अपनी आवाम को ये कहते फिर रहे हैं कि देखिए मेरे खिलाफ चिट्ठी नहीं है, ये कौम के खिलाफ है। क्या हम अपनी विदेश नीति अपने आप तय करें या अमेरिका के कहने पे तय करें? और चूंकि अमेरिका ने ये कह दिया, लिहाजा चीन आ गया कि हम इमरान के साथ हैं और अमेरिका आ गया कि हम इमरान के खिलाफ हैं।
हम्म
ये तो इंटरनेशनल कम्युनिटी की स्थिति हो गई।
हम्म
लेकिन सेना का जहां तक रोल है, सेना के रोल के बारे में मैं ये बताना चाहता हूँ और ये गौर से सुनने वाली बात है कि पाकिस्तान में पहला ऐसा मौका आया है जब सेना के ऊपर उंगली उठी है।
हम्म हम्म
आज तक पाकिस्तान में किसी ने सेना पे उंगली नहीं उठाई, लेकिन अब नवाज शरीफ ने उठाई। और वो क्यों उठाई? वो इसलिए उठाई कि सीपीईसी जो चाइनीज पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है, उसके ऊपर कंट्रोल सिविल एडमिनिस्ट्रेशन का इतना नहीं है जितना एस्टेब्लिशमेंट का यानी कि आर्मी का है।
हम्म
अब उस सीपीसी के अंदर हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट लगे। अब उसमें जमीन पाकिस्तान की, लोग पाकिस्तान के, मेहनत पाकिस्तान की, मगर जो उससे बिजली बनेगी वो इतनी महंगी होगी कि उसे पाकिस्तान के लोग खरीद नहीं पाएंगे।
ठीक है त्यागी साहब, तो सवाल तो ये भी है कि वजीर आलम कोई भी हो पाकिस्तान में, भारत का सवाल ये है कि ये जो कसाब है, जो ये पाकिस्तान या मैं कहूँ कि आतंकिस्तान, जहां पर हजारों ऐसे कसाब पल रहे हैं, बढ़ रहे हैं आगे, उनका खात्मा कब होगा? भारत की स्थिति कैसी है? देखिए, ये ढीठपना है साफ तौर पर। एक मुल्क का प्रधानमंत्री बैठा है, दूसरा कह रहा है कि हमने तो छिपा कर रखा था, लेकिन पहले वाले प्रधानमंत्री ने बता दिया। भारत को अजमल कसाब कहाँ है ये पूरी जानकारी दे दी। मतलब बेशर्मी की एक हद होती है, वो बेशर्मी की जो हद है वो पूरी पार यहाँ की गई है। यहाँ पर जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नीति है, उस नीति की तारीफ इमरान खान भी कर चुके हैं, तो यहाँ पर भारत कैसे स्टैंड लेता है?
भारत से पाकिस्तान की तुलना करना दरअसल में गलत है। आप इमेजिन कीजिए, आज की तारीख में भारत में अमेरिका हो, कनाडा हो, चाइना हो, रशिया हो, यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल में से 4 वीटो पावर देशों के लोग बैठे हुए हैं, यानी कि न्यू दिल्ली जो है वो एक पॉलिटिकल कैपिटल, एक कूटनीति का कैपिटल, एक डिप्लोमेटिक कैपिटल और एक वर्ल्ड कैपिटल बन गया है। आज भारत जो दुनिया भर के और नेता हैं वो तकड़े हैं, वो इफेक्टिव हैं, लेकिन वो रेस्पेक्टेड नहीं है। और हिंदुस्तान जो है वो रेस्पेक्टेड भी है और इफेक्टिव भी है। अब जब आप हिंदुस्तान की कंपैरिजन करते हैं पाकिस्तान से तो वो उचित नहीं है। लेकिन फिर भी जब ये जिक्र आया है तो बता दें कि पिछले 75 वर्षों में पाकिस्तान में 22 प्राइम मिनिस्टर हुए और 22 के 22 प्राइम मिनिस्टर का रुख हिंदुस्तान के खिलाफ रहा है। बार बार उन्होंने लड़ाई लड़ी, बार बार वो हारे, बार बार उन्होंने आतंक को किसी न किसी रूप में बढ़ावा दिया, कभी ट्रेनिंग देके, कभी यहाँ पे डायरेक्टली लोगों को भेज के, कभी इंटरनेशनल कम्युनिटी से प्रेशर डलवा के, कभी यूएनओ में इशू को उठा के, डिफरेंट डिफरेंट फोरम के ऊपर हिंदुस्तान के खिलाफ मिलते रहे। लेकिन हिंदुस्तान की स्टेज अब ऐसी पहुंच चुकी है कि अब पाकिस्तान की बिकरिंग से इसके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता। पर आतंक का जो
यानी त्यागी साहब, ये बिल्कुल साफ है कि कोई भी वजीर आलम हो, भारत की स्थिति साफ है, भारत की स्थिति कभी बदलने वाली नहीं है। तो ये मान लेना चाहिए कि एलओसी पर आकर ये जो फड़फड़ाते हैं, इनके जो पर जो एलओसी पर आते हैं फड़फड़ाते हैं और फिर लाशें उठाने तक के लिए सफेद रुमाल उन्हें दिखाने पड़ते हैं, ये अब बंद कर देना चाहिए।
<laughs> देखिए, मेरा ये कहना है कि अगर तुम अपने पिछवाड़े में सांप पालोगे और ये उम्मीद करोगे कि वो सांप केवल दुश्मन को काटेंगे तो ये गलत है।
आखिरी सवाल आपसे। हम्म हम्म
एक एक दिन वो आपको भी काटेंगे। अब कसाब के ऊपर आने लगा, एक आदमी कहता है कि मैंने उसे छुपा रखा था और फिर वो इल्जाम लगाता है कि दूसरे ने बता दिया।
हम्म
अब बताइए क्या बच्चों जैसा खेल हो रहा है? ये स्टेट है क्या? ये इनके सवाल ऐसा है कि एक फौज के सिपाही को तैयार करने में समय लगता है, पैसा लगता है, और ये जो स्टेट एक्टर्स हैं, जिन्हें वो स्टेट एक्टर बोलते हैं, ये तो इनको 72 हूरों का वो दिखा के और तुमको ये मिलेगा वो मिलेगा, ये वहाँ आराम से पैदा हो जाते हैं और इस बहाने उनका एक कश्मीर के खिलाफ अलाप चलता रहता है।
हम्म हम्म हम्म
कश्मीर के खिलाफ अलाप से उनकी सरकार चलती रहती है।
बिल्कुल, यानी त्यागी साहब ये कहा जा सकता है कि राजनीतिक खेल में पाकिस्तान पूरी तरह से expose हो चुका है, सिर्फ भारत ही नहीं दुनिया भर में ये अब दिख गया है। त्यागी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमें समय देने के लिए, इस मुद्दे पर हमसे चर्चा करने के लिए, क्योंकि बहुत ज्यादा जरूरी था। ये साफ हो गया है कि पाकिस्तान पूरी तरह से अब expose हो गया है और खुद पाकिस्तान के गृह मंत्री शेख राशिद ने पाकिस्तान को पूरी तरह से expose कर दिया। यानी कि आरोप आरोप में सच्चाई बता दी है कि पाकिस्तान वही स्थान है जहां पर आतंकी जन्म लेता है, आतंकी यहां पर बड़े होते हैं, आतंकी पलते हैं, आतंकियों को यहां पर पाला जाता है। तो शेख रशीद नवाज आतंकी कसाब को लेकर पूर्व प्रधानमंत्री शरीफ पर बड़ा आरोप लगा रहे हैं। इमरान की शान में कसीदे पढ़ते पढ़ते शेख रशीद 26/11 का गुनहगार कसाब का ऐसा किस्सा सुना बैठे कि पाकिस्तान का सर शर्म से झुक गया है। एक बार फिर से आपको बयान सुनवाते हैं। तो कसाब के फरीदकोट वाले पते की जानकारी क्या नवाज शरीफ ने हिंदुस्तान को दी थी, जिसका जिक्र शेख चिल्ली, अरे अरे माफ कीजिएगा, शेख रशीद जी दे रहे हैं जी। 26/11 हमले का दोषी अजमल कसाब, वो कसाब जिसके गुनाहों का हिसाब भारत में उसे फांसी के तख्ते पर लटकाकर चुका है। मगर जो पाकिस्तान कल तक या फिर ये कहें कि बरसों तक ये कहते कहते नहीं थकता था कि कसाब से उसका कोई ताल्लुक नहीं है, वही पाकिस्तान के नेता अब खुलकर कसाब कथा सुना रहे हैं। वैसे तो पाकिस्तान में राजनीतिक संकट लगातार गहराता जा रहा है। इमरान खान सियासत के पिच पर मुश्किल में हैं, वो कभी भी आउट हो सकते हैं। अटकलें हैं कि खान फ्लोर टेस्ट से पहले ही इस्तीफा भी दे सकते हैं, ये देश में इमरजेंसी लगा सकते हैं। मगर यहाँ मसला जुदा है, क्योंकि इमरान सरकार के वफादार जनाब पाकिस्तान के गृह मंत्री शेख चिल्ली, अरे फिर से माफ कीजिएगा, शेख रशीद का यह बयान संकेत दे रहा है कि 2008 मुंबई में हुए आतंकी हमलों का मास्टरमाइंड कोई और नहीं बल्कि पाकिस्तान ही था।
तो ये तस्वीर लगातार सामने आ रही है, इसको लेकर भारत ही नहीं दुनिया भर में चर्चा हो रही है और पाकिस्तान इस पूरे मसले पर, ये जो राजनीति का खेल चल रहा है और ये इतिहास रहा है पाकिस्तान का कि यहाँ पर कोई भी प्रधानमंत्री जो है अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर सका है और ऐसे ही खतरे के बादल जो है इमरान खान पर भी मंडराते हुए नजर आ रहे हैं। राणा अली जोहेब हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, हमारे साथ जुड़ गए हैं। जोहेब साहब, बहुत स्वागत करती हूँ आपका। सबसे पहले जोहेब साहब, आवाज आ रही है मेरी?
जी, अब आ रही है, लेकिन आपकी आवाज़ बहुत स्लो आ रही है, मुझे बहुत कम आवाज़ आ रही है, मुझे समझ नहीं आ रही है आप क्या बोल रहे हैं।
ठीक है, ठीक है, आप अपनी, ठीक है, अब क्या मेरी आवाज पहुंच रही है आप तक?
जी, अब कुछ बेहतर है, पहले से बेहतर है।
ठीक है जोहेब साहब, क्या कर दिया आपके गृह मंत्री ने? राजनीति के खेल में पूरी तरह से expose कर दिया पाकिस्तान को।
जी, बहुत शुक्रिया। देखिए, पूरे हिंदुस्तान को पता है, बल्कि पूरी दुनिया को पता है अब तो पाकिस्तान में जो एक पॉलिटिकल सिचुएशन चल रही है, तो इसमें उनके जो बयानात हैं, अब वो जब इस तरह का मामला होता है कि कोई भी सियासी पार्टी किसी गवर्नमेंट की कोई पार्टी अपोजिशन के खिलाफ निकलती है, तो इस तरह के बयानात वो देते रहते हैं। तो ये एक सियासी बयानात की हद तक महदूद है, एक दूसरे पर कीचड़ उछालना ये एक रवायत है।
आतंकी का जो 2008 में हिंदुस्तान को इतना गहरा दर्द देकर गया, वो एक सियासी बयान हो जाता है। राजनीतिक लड़ाई है, आतंक पे कैसे पहुंच गई, आतंकी पे कैसे पहुंच गई?
मैंने गुजारिश आपसे की है कि ये एक उनकी इल्जामात की सियासत है बेसिकली जो कर रहे हैं ना, वो सारे एक दूसरे पर, उनको नवाज शरीफ साहब को बेसिकली उनके जो करेक्टर है उस पर सवाल उठाने की कोशिश की जा रही है।
हम्म हम्म
उनको हमारे यहाँ एक टर्म यूज होती है कि उनको सियासी तौर पे इतना गंदा कर दिया जाए कि वो अवाम में उनका एक करेक्टर जो है वो बुरा किस्म का चला जाए, उनका किरदार जो है वो सवालिया निशान बन जाए।
हम्म
तो ये सिर्फ बातों की हद तक महदूद है, ऐसी कोई बात नहीं है।
हम्म
ये तो हमें मैंने जैसे आपसे गुजारिश की है, ये एक सियासी उनके बयानात है जो सियासत पे चलते हैं और सियासत की हद तक ही खत्म हो जाते हैं।
हम्म
यही शेख रशीद साहब अगर कल पीएम बनते हैं, शहबाज शरीफ इतवार वाले दिन शहबाज शरीफ बनते हैं, इमरान खान की नो कॉन्फिडेंस मोशन में अगर वो कामयाब हो जाते हैं और उन्हीं की कैबिनेट में ये फिर से शामिल हो जाएंगे, तो फिर ये क्या कहेंगे? तो इसलिए ये इनके जो बातें हैं ये सिर्फ सियासी हैं, इनको इतना ज्यादा सीरियस लेने की जरूरत नहीं है ना। हम नहीं सीरियस लेते हैं पाकिस्तान में बैठ के, तो आप इंडिया वाले क्यों सीरियस ले रहे हैं?
अच्छा, हम इमरान खान को तो वैसे भी कोई सीरियस नहीं ले रहा है। इमरान खान को तो उनका मुल्क सीरियस नहीं ले रहा है, उनकी एजेंसियां सीरियस नहीं ले रही है, सेना सीरियस नहीं ले रही है, तो हम क्या सीरियस लेंगे?
यही तो गुजारिश मैं सबसे कर रहा हूँ ना। देखिए, हम यहाँ पे बैठे हैं पाकिस्तान में, तो जब हम इतना सीरियस नहीं ले रहे हैं तो फिर आपको भी इतना ज्यादा सीरियस होने की जरूरत नहीं है।
नहीं, बात कसाब की है ना, उस कसाब ने हमारे देश को दर्द दिया था, आप अंदाजा नहीं लगा सकते जो दर्द दिया था वो कसाब जो पाकिस्तान, माफ कीजिएगा पाकिस्तान नहीं आतंकिस्तान है वो, जहां पर अजमल कसाब जैसे आतंकी पैदा होते हैं और फिर पलते हैं और फिर इस तरह की आतंकी गतिविधि को अंजाम देते हैं और फिर पल्ला झाड़ लिया जाता है दशकों तक कि हमने तो कुछ नहीं किया, हमें नहीं पता कसाब कौन है, हमें नहीं पता कि कसाब कहाँ रहता है, हमें नहीं पता कि कसाब कहाँ से आया।
आप भी सुकून करें, आराम करें। नहीं देखिए,
और फिर अचानक से जब तख्ता पलट होने की तैयारी पूरी हो जाती है, इमरान खान पिच पर आउट होने के लिए पूरी तरह से तैयार बैठे हैं, तो तब आवाज आती है, आपके गृह मंत्री कहते हैं कि नहीं, नवाज शरीफ ने भारत को जानकारी दी थी कि अजमल कसाब कहाँ है, और आप कह रहे हैं कि आप सीरियस मत लीजिए। हम इमरान को सीरियस नहीं ले रहे हैं, हम सीरियस ले रहे हैं 2008 के उस मुद्दे को जिसमें आज भी भारत जल रहा है। बदला पूरा हो गया है, लेकिन अभी भी आपकी तरफ से, आपके मुल्क की तरफ से जो आतंकी गतिविधि है वो खत्म नहीं होती है। ये सच है और आप भी जानते हैं।
चलें, गुजारिश ये है कि अब मेरा जिस तरह मैंने आपका बड़ा सुकून से आराम से पूरी बात सुनी है ना, अब मेरी भी सुन लीजिएगा, क्योंकि मुझे शिकवा यही एक रहता है इंडियन।
दुख होता है जोएब साहब, आप समझ रहे होंगे, दुख होता है, दिल रोता है, दिल रोता है। 300 से ज्यादा घायल हुए और इतने सारे लोग मारे गए।
सुन लीजिए ना, अब सुन लीजिए ना, सुन तो लें हुजूर, सुन तो लें, बात भी तो सुन लें ना मेरी।
मैं बिल्कुल सुन रही हूं, मैं बस बता रही हूं कि दुख होता है। बोलिए।
चले, अगर आप नहीं बोलना तो फिर मुझे क्यों इनवाइट किया आपने शो में, मुझे ये बता दीजिए।
नहीं नहीं नहीं, बोलिए आप, बोलिए आप, बोलिए आप, बोलिए जोएब साहब, आप बोलिए।
देखिए, मुझे एक ही शिकवा रहता है इंडियन मीडिया से, जब भी वो इनवाइट करते हैं तो एज अ जर्नलिस्ट, हम एक एज अ जर्नलिस्ट बात कर रहे हैं ना, आप भी जर्नलिस्ट हैं, मैं भी जर्नलिस्ट हूँ, तो इसमें हमारे ये एथिक्स हैं, जर्नलिस्टिक एथिक्स हैं कि एक बंदा सवाल करे दूसरा उसका जवाब ले।
हम्म हम्म हम्म
ना मैं यहाँ पे जजमेंट देने के लिए बैठा हूँ, ना आप जजमेंट देने के लिए बैठे हैं।
बिल्कुल सही बात है।
तो अगर मेरी रिक्वेस्ट आपसे यही है कि अगर आपने सवाल किया तो फिर उसका जवाब मुझसे ले लीजिए।
हम्म
आपने बात की कि 2008 के मामले के, देखें, दहशतगर्दी का कार्रवाई जहां भी होती है वो कंडेमनेबल है, चाहे वो इंडिया में हो चाहे वो पाकिस्तान में हो। सारी दुनिया जानती है कि इंडिया ने और पाकिस्तान ने पिछले 15 साल में जो टेररिज्म की एक लहर इस एशिया में दाखिल हुई थी, पाकिस्तान में भी और इंडिया में भी, और बदकिस्मती से पाकिस्तान में आज भी इस तरह की कार्रवाइयां हो रही हैं, जिसमें दहशतगर्दी की कार्रवाइयां ना सिर्फ पाकिस्तान इंडिया में, ये पाकिस्तान में भी होती हैं, आपको भी पता है।
हम्म
ये बलोचिस्तान ले लें आप, फाटा ले लें आप, इस तरह के पाकिस्तान के जो बाकी सूबे हैं वो ले लें, तो मेरा ख्याल से कि पाकिस्तान के अंदर ये रिकॉर्ड में मौजूद है कि जितनी कुर्बानियां पाकिस्तानी कौम ने, पाकिस्तानी लोगों ने अपनी जानें दे के, पाकिस्तानी फौज ने जानें दे के जो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ी है और अल्हम्दुलिल्लाह जीती है।
हम्म हम्म
अब आके अगर ये दोनों ममालिक या जो एशिया, ये जो खित्ता है ये अमन की तरफ जा रहा है, तो हमें वो पिछले 98 की, 2008 की, 2005 की, 2002 की वो बातें फिर से हरी करने की हमें जरूरत नहीं है।
हम्म
अब हमें अमन की तरफ जाना चाहिए और सुकून की तरफ जाना चाहिए।
हम्म जोहेब साहब, 26/11 में जो हमारे मुल्क पर हुआ, दुख तो आपको भी हुआ होगा, दर्द तो हुआ होगा कि आपके पड़ोसी देश पर इतना बड़ा आतंकी हमला हुआ जिसमें कई लोगों की जान चली गई।
देखिए, अगर आप 26/11 की बात करते हैं तो फिर आपको 16 दिसंबर 2015 का पाकिस्तान का भी जो वाकया है ना, एपीएस का, आर्मी पब्लिक स्कूल का, आर्मी पब्लिक स्कूल में जो बच्चों को सीधी गोलियां मारी गई, आपको भी उतनी तक मुझे क्या आप 26/11 के साथ अगर आर्मी पब्लिक स्कूल का भी जिक्र करते हैं तो मुझे लगता है कि वाकई आप भी फेयर जर्नलिज्म करने के लिए, टीवी पे शो करने के लिए हम लोग बैठे हैं।
दुख होता है, दुख होता है जोहेब साहब, दुख होता है। देखिए जोहेब साहब, दुख उसका भी होता है और दुख इसका भी है।
देखें, आपने एपीएस का जिक्र नहीं किया, आपने एपीएस का जिक्र नहीं किया है, आपने सिर्फ 2008 का जिक्र किया। देखिए, हम भी तो इधर ही बैठे हैं ना, आज जितने आप जले हैं उतने हम भी जले हुए हैं।
जोहेब साहब, जिक्र तो आपने भी 26/11 का नहीं किया, जिक्र तो आपने भी 26/11 का नहीं किया, आपको भी नहीं दिखाई दिया हमारा दर्द।
इसलिए ये नहीं है कि अगर आपके यहाँ होता है तो यहाँ कुछ नहीं हो रहा। जो मैं तो बेसिकली आज जो शो है, मुझे तो ये बताया गया था कि ये पाकिस्तानी करंट पॉलिटिक्स पे है, मुझे नहीं पता था कि आप 26/11 पे बात करने वाले हैं, मुझे नहीं पता था कि आप दहशतगर्दी को आज भी लेके बैठे हुए हैं।
नहीं, 26 आपके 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 जो गृह मंत्री है ना शेख चिल्ली, माफ कीजिएगा शेख रशीद जी, उनके बयान पर चर्चा कर रही हूं मैं।
मैंने उसके बयान पे आपको जवाब दे दिया ना, मैंने कहा जी उनके अभी वो गवर्नमेंट में है, वो जा रहे हैं और उनको नजर आ रहा है कि परसों जो उनके नो कॉन्फिडेंस मोशन है इतवार को, वो कामयाब हो रही है और अगली पार्टी का जो पीएम है वो शहबाज शरीफ साहब आ रहे हैं।
चलिए ठीक है जोहेब साहब, ऐसे
शहबाज शरीफ नवाज शरीफ के छोटे भाई हैं, इसलिए उनको ये नजर आ रहा है कि उस पार्टी को इक़्तिदार में आने से पहले कैसे रोका जाए, और उनका एक तरीकेकार उन्होंने उनका करेक्टर असैसिनेशन शुरू कर दिया, तो वो हमारे यहाँ उसको इतना सीरियस नहीं लिया जा रहा।
ठीक है ठीक है ठीक है, चलिए ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, उनको तो वैसे भी कोई सीरियस नहीं ले रहा है।
इसलिए मैं गुजारिश आपसे भी यही कर रहा हूँ कि आप भी उनके बयानात को इतना सीरियस नहीं लीजिए।
चलिए आपका जोहेब साहब बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। लेकिन और ऐसे शेख चिल्ली, ऐसे पाकिस्तान को मुबारक, और ऐसे अगर और शेख चिल्ली होंगे तो पाकिस्तान तो नापाक होगा ही। और आपकी निष्पक्ष जो पत्रकारिता है उसको भी मैं सलाम करती हूँ। बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो वरिष्ठ पत्रकार राणा अली जोहेब हमारे साथ जुड़े थे, उनसे चर्चा की हमने। तो रशीद ने इमरान खान से कहा है कि शेख रशीद आगे कहते हैं कि अजमल कसाब का पता भारत को इन्होंने दिया, यानी कि नवाज शरीफ ने दिया। इसको लेकर बवाल मचा हुआ है। कसाब का फरीदकोट का पता बताया गया। अगर ये बात गलत साबित हो तो जो चोर की सजा वो मेरी सजा होगी। प्रधानमंत्री साहब आप डटे रहना, सारी जिंदगी मैंने 2 और 1 सीट की सियासत की है, लेकिन मुझे गर्व है कि मैंने इमरान खान के साथ सियासत की। हम सिर्फ कह ही नहीं रहे, आपको दिखा भी बार बार रहे हैं। तो तस्वीर लगातार सामने आ रही है और एक बार फिर से ये साफ हो गया है कि पाकिस्तान की करनी और कथनी में कितना फर्क है, और अपने ही खेल में इन्होंने अपने आप को expose करके दुनिया के सामने ये बात कबूल कर ली है कि कसाब जैसे आतंकी पाकिस्तान में पैदा होते हैं, बड़े होते हैं, पलते हैं और इस तरह की आतंकी गतिविधि को अंजाम देते हैं। फिलहाल के लिए शुक्रिया, आप बने रहिए News World India के साथ।